हलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सहर करने वाला हूँ कि Reused Content को किस तरीके से फाइंड करना है आप अपने Mobile पर किस तरीके से देख पाएंगे आपके चैनल पर जो Reused Content आ जाता है उसे आप किस तरीके से हटा पाएंगे आजके इस वीडियो में प्रॉपर डीटेल में इसी पर बात करने वाला हूं और री उज़ड गन्टेन्ट एक बार में हट जाएगा ये भी आज की इस वीडियो में बता रहा हूँ क्योंकि आपके चैनल पर ऐसी कोई भी problem आ जाए तो बहुत कश्च होता है क्योंकि reused content ऐसी problem है जिसकी वज़ा से चैनल पर monetization ही बंद हो जाता है जब monetization बंद हो जाता है तब बहुत दुख होता है तब चैनल पर दिक्कत होती है तब काम करने की इच्छा नहीं करती motivation नहीं मिल पाता क्योंकि चैनल पर पैसे हमें नहीं कमाने को मिल रहा है ठीक है तो बिना time based के वे मैं यहाँ पर आप देख सकते है मैं mobile screen पर यहाँ पर आ चुका हूँ अब इन्होंने क्या upload कर रखा है मैं आपको दिखा हूँ सबसे पहले मैं short वीडियो पर क्लिक करता हूँ दो वीडियो इन्होंने short पर upload कर रखे मैं एक वीडियो को play कर दी अब इसमें जो इन्होंने mail आ कहीं पर गया है फिर लगा हुआ है वहाँ पर गए हैं ये वीडियो सूट करके डाल दिया है अब आप मुझे बताइए कि इस मेले में क्या value दे रहे हैं ये इस वीडियो में बना कर इस मेले की वीडियो को बना कर ये क्या वीडियो में value देना चारे है मुझे ये बता हुआ आपको लग रहा है कि कोई value है इस वीडियो में अगर इन्होंने wise over किया होता या फिर इन्होंने text लिखा होता या फिर इन्होंने बताया होता कि यह जूला होता है इसमें ऐसे जूलते हैं इसमें डर लगता है कुछ भी knowledge अगर दी होती तो फिर इनका channel आज के time में monetize होता ये video reused content की है अगर इस type का कोई भी आपके channel पर video है जिसमें कि आप अपने खुशी के लिए video डालते हैं उसमें कोई knowledge नहीं होती तो वो video reused content होगी उस video को आपको delete करना पड़ेगा next यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इनके channel पर चलते हैं और दूसरी video मैं यहाँ पर चालू करूँगा यह पादने के वाज कैसी होती है यह थोड़ा funny video इन्होंने बना दिया है और funny video की जो वाइस आई है यह अच्छा है यह video इस type की यह डालेंगे तो इनका channel एक बार में monetize हो जाएगा कोई problem नहीं होने वाली है लेकिन अगर यह इस type की video नहीं डालती है तो फिर इनके channel पर दिक्कत हो जाएगी और इनका channel भी monetize नहीं होगा अब next यहाँ पर review जो करते हैं तो हम बहुत detail में चेक करते हैं इनके channel पर अब हम video section पर click करने वाले हैं वीडियो section पर click करने के बाद sword wire पर click करके most popular वीडियो पर click करते हैं most popular वीडियो पर click करने के बाद जैसा कि आपको अवी side में दिख रहा है मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर इन्होंने 3 साल पहले एक वीडियो डाली थी नींद चुराई मेरी देखो अब मैं बार बार हर एक वीडियो में बताता हूं साइद आपको पता होगा कि किसी का song किसी की music किसी का video कुछ भी हमें अपने channel पर नहीं यूज करना है अगर अपने channel को monetize रखना है अमें तो इन्होंने क्या कर रखा है song ही यूज कर रखा है अगर ये डिलीट नहीं करेंगे तो channel monetize नहीं होगा नेक्स यहाँ पर एक और मुझे क्यों नहीं मिलती तू एक ये देखो वीडियो इन्होंने डाल रखी है अब इस वीडियो में इन्होंने music यूज कर रखा है दो साल पहले इन्होंने upload किया है तब reused content नहीं था दो साल पहले था साथ तीन साल पहले नहीं रहा होगा और इन्होंने ये वीडियो डाल दी इनके channel पर 35,000 से जादा subscriber है बट channel क्या है? डल है एकदम मरा पड़ा हुआ है, dead हो चुका है तो इस type की video हमें अपनी channel पर नहीं डाल नहीं है I think आपको अभी समझ में आ रहा होगा कि reused content क्या होता है इनके channel पर जो song वाली वीडियो है ये reused content है, एक ये वीडियो है जो कि दो साल पहले नहीं अप्लोड की है मैं यहाँ पर ये भी बता दूँ कि इनके channel का ये हो सकता है इनकी ये original video हो बट ये channel monetize नहीं होगा जब तक ये तीनों video को delete या फिर private नहीं करते हैं अगर आप private कर देते हैं तो channel आपका monetize हो जाता है एक बार के अंदर कोई problem भी नहीं होती है और आपका channel दोड़ने लगता है उम्मिद करता हूं दोस्तों आपको ये knowledge समझ में आई होगी इन बातों को आप ध्यान रखेंगे अपनी video बनाते time और next time आप ऐसी गलती नहीं करेंगे अगर आपको हमारी ये video पसंद आई है तो please channel को subscribe and like जरूर करना video को comment करके बताना आपको ये video कैसी लगी और channel पर पहली बार आए है तो फिर से कह रहा हूं subscribe कर लो मिलता हो कल एक नई वीडियो में तब तक के लिए stay tuned Thank you so much for joining us